Hello everyone, welcome to our channel Study Central. आज का हमारा टॉपिक है limitations of accounting और role of accounting in business. अगर हम एक बिजनेस रन कर रहे हैं तो अकाउंटिंग सुनते होंगे कि बिजनेस या जो भी प्रोफेशन हो उसमें अकाउंटिंग की जाती है, तो उसका रोल क्या रहता है, क्या काम आती है वो, और अगर अकाउंटिंग यूज़ हम करते हैं तो उसके क्या-क्या लिमिटेशन हो सकते हैं। तो पहला role of accounting in business ये है। अकाउंटिंग का मतलब क्या होता है कि सिस्टमेटिकली अरेंज करना जितने भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है पहले उनको आइडेंटिफाई करके ऐसे अरेंज करके उनकी एंट्री पास करना, ताकि हमें क्लासीफाई, हम डिफ्रेंशिएट कर पाएँ कि कौन सा हमारा इनकम है कौन सा एक्सपेंसेस है। मतलब जितने भी ट्रांजैक्शन है दैट वो इनकमिंग है, आउटगोइंग है, या एक फाइनेंशियल पोजीशन डिसाइड कर पाए उस ऑर्गेनाइजेशन को, उसको बोलते हैं, उस प्रोसेस को बोलते हैं हम अकाउंटिंग। तो वैसे फर्स्ट उसका रोल है maintenance of systematic records. Accounting हम लोगों को हेल्प करता है सिस्टमेटिक रिकॉर्ड्स मेंटेन करने, मेंटेन करके रखने के लिए। फॉर एग्जांपल, अगर कोई अगर कोई ट्रांजैक्शन होता है, जैसे कि अगर मैंने सेल किया एंड परचेज किया तो एक ट्रांजैक्शन था, पहला मैंने जो परचेज किया जो भी स्टॉक वो मेरा डेबिट होगा, और जो मैंने सेल किया, कुछ सेल किया मैंने, तो वो मेरे स्टॉक से आउट गोइंग होगा। तो ये जो दोनों ट्रांजेक्शन है उसको पर्टिकुलरली अरेंज करके रखता है कि कौन सा परचेज वाला है, कौन सा डेबिट आइटम और कौन सा सेल वाला है, कौन सा क्रेडिट आइटम है, जिससे हम जब financial position decide करते हैं या कुछ भी अगर डिसीजन लेना हो तो हम आइडेंटिफाई कर पाते हैं ईजिली। उसके बाद आता है असिस्टेंस टू मैनेजमेंट। अब एक दिन में जैसे कि हमें पता है कि बहुत सारे ट्रांजैक्शन होते हैं और अगर मैनेजमेंट को कुछ डिसीजंस लेने हैं या पास्ट फ्यू डेज में कितने ट्रांजैक्शन हुए या उस पर्टिकुलर आइटम के कौन सा ट्रांजैक्शन हुआ है, अगर ये हम बुक्स में मेंटेन करेंगे तो हमें बहुत ही लेंदी प्रोसेस हो जाएगा। और अगर हम सिस्टम में अकाउंटिंग के थ्रू मेंटेन करते हैं तो मैनेजमेंट को ईजी होता है फाइंड आउट करने के लिए, और मैनेजमेंट ये भी देख सकती है, अकाउंटिंग लास्ट में हमें ये बताता है कि हमें प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ, फाइनेंशियल पोजीशन बताता है। तो मैनेजमेंट को फर्दर आगे कैसे डिसीजन लेना है या क्या लैक हुआ उसके डिसीजन लेने में हेल्प करता है। उसके बाद आता है facilitate comparative study. Comparative study मतलब हम हर साल फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करते हैं ये जानने के लिए कि उस साल उस फाइनेंशियल ईयर की हमारी जो कंपनी की पोजीशन है वो क्या है। वैसे ही अगर लास्ट ईयर कुछ और था तो अगर अभी जो कुछ जो प्रॉफिट का रेशियो है वो अलग है, तो हम गो थ्रू करते हैं पूरे फाइनेंशियल रिपोर्ट को कि क्या मिसमैच हुआ है और उससे हम कंपेयर करते हैं और आगे फर्दर हम अपनी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करते हैं। उसके बाद आता है एविडेंस इन कोर्ट। अगर कोई मैटर होता है तो बोलते हैं ना कि फाइनेंशियल पोजीशन एक रिकॉर्ड रहता है जो आपकी financial position of a company बताता है। तो अगर कोर्ट में एविडेंस के थ्रू कुछ लगता है तो पेपर्स काम आते हैं, तो वो फाइनेंशियल पोजीशन आपको कोर्ट में भी किसी भी बिजनेस को हेल्प कर सकती है। उसके बाद आता है फैसिलिटेट रेजिंग लोन्स।
अगर आप बैंक के पास जाते हैं लोन लेने के लिए, लेकिन अगर आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट में लॉस दिखा रहा है तो कोई भी बैंक्स आपको लोन नहीं प्रोवाइड करेंगे। और अदर अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट में अगर अच्छा प्रॉफिट दिखा रहा है तो लोन कोई भी बैंक आपको ईजिली प्रोवाइड करेगी। तो ये फैसिलिटेट रेजिंग लोन्स, लोन्स लेने के भी काम आता है। तो ये सारे थे role of accounting in business. Business में उसके क्या रोल होते हैं। अब पढ़ते हैं हम लिमिटेशन कि उसकी लिमिटेशन क्या क्या है। पहला है नॉट फुली एग्जैक्ट। अब इतने सारे ट्रांजैक्शन होते हैं, जो अकाउंटेंट रहेगा वो अपने हिसाब से उसको मोल्ड कर सकता है, तो वो एकदम पर्टिकुलरली एग्जैक्ट नहीं होते क्योंकि सिस्टमेटिक है तो हम उसको चेंज कर सकते हैं, इसलिए बोलते हैं कि they are not fully exact. उसके बाद आता है अनरियलिस्टिक इन्फॉर्मेशन। कभी-कभी जो इन्फॉर्मेशन रहती है वो अनरियलिस्टिक रहती है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मेरा जो स्टॉक बच गया उसको मैं पूरा नहीं दिखा पा रही हूँ, या ऐसी कुछ चीज़ें रहती हैं हमारी डे टू डे लाइफ में जिनको हम सिस्टम में वो ऑप्शन ही नहीं रहता उनको डिस्प्ले करने का, तो सारी चीज़ें कवर नहीं कर पाते अकाउंटिंग, अकाउंटिंग में, इसलिए बोलते हैं अनरियलिस्टिक। उसके बाद इग्नोर्स क्वालिटेटिव एलिमेंट्स। अब क्वांटिटेटिव तो रिकॉर्ड करता है, मॉनिटरी, मॉनिटरी टर्म्स में जो भी ट्रांजैक्शन हो रहे हैं किसी भी कंपनी के वो डिसाइड करता है, ये हेल्प करता है। लेकिन अगर देखा जाए तो कभी-कभी मॉनिटरी टर्म्स में नहीं, क्वालिटेटिव टर्म्स में भी बिजनेस रन करता है, उसको प्रॉफिट एंड लॉस पता चलता है। अगर उसके पब्लिक रिलेशंस अच्छे हैं, उसकी गुडविल अच्छी है, या उनके जो भी एम्प्लॉय हैं, स्टाफ की स्किल्स अच्छी है, तो ऑब्वियसली बिजनेस ग्रो करेगा, उसकी financial position इंप्रूव करेगी। लेकिन ये जो क्वालिटेटिव एलिमेंट है ये हम अकाउंटिंग में, अ, करते टाइम नहीं दिखा सकते, तो वही ये बोल रहा था। Ignores effect of price level change. अगर हम एक प्राइस लेवल चेंज में वर्क कर रहे हैं तो हम उसी पैटर्न को फॉलो करेंगे, और फर्दर अगर कोई प्राइस लेवल चेंज होता है तो उसको चेंज एग्जैक्टली एकदम इमीडिएट नहीं कर पाते, इसलिए अगर कोई प्राइस लेवल चेंज होता है तो इमीडिएटली इसमें शो नहीं कर पाते। उसके बाद आता है may lead to window dressing. Window dressing मतलब क्या होता है ईजिली कि अगर किसी भी फाइनेंशियल पोजीशन, किसी भी बिजनेस को फाइनेंशियल पोजीशन उस टर्म की या उस फाइनेंशियल ईयर की अच्छी दिखानी है तो वो अपने अकॉर्डिंग कोई भी डेबिट क्रेडिट की एंट्री पास करके या कुछ फेक एंट्री या प्रिपेयर करके वो पास कर सकता है, अपने अकॉर्डिंग उसको सेट कर सकता है। इसलिए बोलते हैं विडो ड्रेसिंग कि according to the need of accountant या बिजनेस हम उसकी अकाउंटिंग एंट्रीज को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कभी-कभी एग्जैक्टली भी सेम नहीं रहते और थोड़े कॉम्प्लिकेटेड भी रहते हैं। एग्जैक्ट आप जो भी ट्रांजैक्शन हो रहे हैं आप, अ, प्रॉपरली सेम टू सेम आप उसमें रिकॉर्ड नहीं कर सकते, या कुछ बिजनेस में ऐसे टर्म्स भी रहते हैं जो आप, अ, सिस्टम में नहीं दिखा सकते। तो ये था सारा हमारा topic about role of accounting in business और लिमिटेशन ऑफ अकाउंटिंग। तो आज के टॉपिक में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।